हर रोज़ हम खुद को बेहतर कैसे बनाएं, खुद को हर रोज़ बेटर बनाने के लिए हम क्या करें, आज इसके बारे में मैं बात करूंगी। Hi, my name is Priti and welcome to my channel Jazba. तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं कि खुद को हर रोज़ बेहतर बनाने के लिए आप क्या करें। खुद को एक परसेंट बेटर बनाने के लिए, हर रोज़ अपने आप को डेवलप करने के लिए, हर रोज़ अपने आप को बेटर बनाने के लिए सबसे पहली चीज़ ये है कि आपको अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाना है, आपको अपने माइंड को स्ट्रॉन्ग बनाना है। अगर आपका माइंड स्ट्रॉन्ग होगा तो ही आप वर्क करेंगे, तो ही आप एफर्ट डालेंगे। तो सबसे पहले आपको अपने माइंड को स्ट्रॉन्ग बनाना है। इसके लिए आपको अपने ऊपर ट्रस्ट रखना है और हर रोज़ आपको अपने वर्क को करते रहना है, यानी आपको कंटिन्यूटी बनाए रखना है। अगर आप हर रोज़ वर्क करते हैं, हर रोज़ अगर आप एफर्ट डालते हैं तो इससे आप धीरे धीरे करके ग्रो करते हैं, इससे आपके अंदर डेवलपमेंट होती है। अगर आप कंसिस्टेंसी बनाए रखते हैं तो आपको एक्सपीरियंस होता जाएगा, आप डेवलप करते जाएंगे और आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ता जाएगा। तो इसलिए आपको कंटिन्यूटी जो है वो बनाए रखना है। ऐसा नहीं है कि आपको कुछ दिन वर्क करना है और फिर आपको ड्रॉप कर देना है, आपको हर रोज़ थोड़ा थोड़ा एफर्ट डालते रहना है। अगर कंसिस्टेंसी बनी रहेगी तो ही आपके अंदर चेंजेस आएंगे, तो ही आप डेवलप करेंगे। हर रोज़ आप सीखते जाएंगे, आपको एक्सपीरियंस होता जाएगा और आप ग्रो करते जाएंगे। सेकंड पॉइंट ये है कि आपको अपनी चीज़ों को क्लियर रखना है। आपको क्या करना है, क्यों करना है, ये चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए। आपको हर रोज़ क्या करना है और कितना करना है ये भी आपको पता होना चाहिए। जब आप अपने हर रोज़ की चीज़ों को आप क्लियर रखते हैं, आपको क्या और कितना करना है ये सारी चीज़ें आपको पता होती हैं, आप अपने सारी चीज़ों को पहले से ही प्लान किए होते हैं, तो इससे आप सही डायरेक्शन में सही तरीके से वर्क करते हैं और उसका रिज़ल्ट भी अच्छा आता है। हमें हमारी लाइफ में मोटिवेशन से ज़्यादा क्लियरिटी की ज़रूरत होती है। अगर हमें हमारी चीज़ें पता होती हैं, अगर हमारी लाइफ में क्लियरिटी होती है तो हम मोटिवेट भी होते हैं। जब हमें ये पता होता है कि हमें क्या करना है, कैसे करना है, हमारे पास हर चीज़ का प्लान होता है, हम पहले से ही हर चीज़ को प्लान करके रखते हैं, तो इससे हमारा बहुत सा टाइम बच जाता है, हम इधर उधर भटकते भी नहीं हैं और हम अपने गोल या अपने एम तक आसानी से पहुंच जाते हैं। लाइफ में आप क्लियरिटी को ज़रूर रखिए, आप अपने गोल को, अपने एम को पहले ही क्लियर करके रखिए कि आपको क्या करना है और कैसे करना है और हर रोज़ आपको इसके लिए क्या एफर्ट डालना है, इसकी तैयारी भी आप करके रखिए। इन्वायरमेंट का होना भी ज़रूरी है। अगर हमारा इन्वायरमेंट अच्छा होता है तो ऐसे में फिर काम करना काफ़ी इजी हो जाता है। अगर हमारा इन्वायरमेंट ठीक नहीं होता है, हमारे आसपास ऐसे लोग होते हैं जो बैड हैबिट्स को फॉलो करते हैं, तो उनका असर हमारे ऊपर भी ज़रूर पड़ता है। कभी ना कभी हम उस चीज़ को भी फॉलो करना स्टार्ट कर देते हैं, कभी हम जानबूझकर करते हैं और कभी हम अनजाने में ही वैसा काम करना स्टार्ट कर देते हैं। जैसे कि देर तक सोना, अपने आज के काम को कल के लिए टालना, अनप्रोडक्टिव काम करना, सिगरेट पीना या फिर अपने टाइम को वेस्ट करना। अगर इस टाइप की हैबिट्स वाले ग्रुप में आप हैं तो आप ऐसे ग्रुप से दूर हो जाइए, क्योंकि जब हम ऐसे लोगों के साथ होते हैं तो उनका असर हमारे ऊपर ज़रूर से ज़रूर पड़ता है। ऐसे ग्रुप में अगर आप रहते हैं तो आप जहां हैं वहीं रह जाएंगे, आपकी डेवलपमेंट जो है वो रुक जाएगी, आप अनप्रोडक्टिव काम करने लगेंगे या फिर आप बैड हैबिट्स को फॉलो करने लगेंगे।
अगर आपको अपनी पहचान बनानी है तो ऐसे ग्रुप से या ऐसे लोगों से आपको डिस्टेंस बनाना ही होगा। अपने अंदर सेल्फ कंट्रोल और पेशेंस लाएं। आपके अंदर सेल्फ कंट्रोल और पेशेंस का होना ज़रूरी है। आपको थोड़ा टाइम ज़रूर देना होगा। जैसे हम कुछ भी अच्छा काम करते हैं तो उसका रिज़ल्ट आने में टाइम लगता है। किसी भी अच्छी चीज़ का रिज़ल्ट आने में काफ़ी टाइम लगता है, तो आपको इतना पेशेंस अपने अंदर रखना होगा, आपको वो टाइम देना होगा। जैसे अगर हम हेल्दी होना चाहते हैं तो ऐसा नहीं है कि हमने चार दिन एक्सरसाइज कर लिया, चार दिन हमने अच्छी डाइट ले ली या फिर हमने हेल्दी डाइट ले ली तो हम फिट हो जाते हैं या हम हेल्दी हो जाते हैं। जब हम कुछ दिन इस चीज़ को फॉलो करते हैं, हम रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं, फिर हम हेल्दी खाना खाते हैं, तो ही जाकर हम फिट होते हैं, तो ही हम हेल्दी होते हैं। तो उसी तरीके से आप जो चीज़ें कर रहे हैं उसको आपको कुछ दिन तक प्रैक्टिस करनी होगी। जब कुछ दिन तक आप उस चीज़ की प्रैक्टिस करते रहेंगे तभी उसका रिज़ल्ट आता है। तो इतना पेशेंस आपको अपने अंदर रखना होगा, आपको सेल्फ कंट्रोल भी करना होगा और पेशेंस भी रखना होगा। लाइफ में प्रॉब्लम तभी आती है जब हम सिचुएशन को डील नहीं कर पाते हैं, और सिचुएशन को डील करने के लिए हमेशा ही सेल्फ कंट्रोल और पेशेंस की ज़रूरत होती है। तो सेल्फ कंट्रोल और पेशेंस का होना ज़रूरी है। इससे आप हर रोज़ बेटर बनते जाएंगे, आपके अंदर डेवलपमेंट होती जाएगी, आपके अंदर चेंजेस होते जाएंगे। आप हर रोज़ ये फील करेंगे कि आपके अंदर कुछ ना कुछ पॉजिटिव चेंजेस आ रहा है। अपने काम की प्रैक्टिस करते रहिए, हर रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए और आगे की प्लानिंग भी करते रहिए। हर रोज़ ये ट्राई करिए कि कल आपने जो किया था उससे आज आपको बेटर करना है। हैबिट्स को अपनाइए और उसे कंटिन्यू करिए। जब हम अच्छी हैबिट्स को बनाने के लिए वर्क करते हैं तो धीरे-धीरे करके हमारे अंदर इम्प्रूवमेंट होने लगता है। इससे हम सेटिस्फाई भी होते हैं क्योंकि हमें अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। इससे हमारे अंदर पॉजिटिव चेंजेस आने लगता है और फिर इससे हम और ज़्यादा मोटिवेट होते हैं और अच्छा करने की कोशिश करते हैं। इस तरीके से अगर इन सारी चीज़ों को आप फॉलो करते हैं तो धीरे-धीरे करके हर रोज़ आप अपने आप को बेटर होता देख पाएंगे।
vedio को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। Bye bye.